पीछे भी आपको सेम ऐसे हम लोग साड़ी उल्ती पकड़े हैं लाव क्योंकि हम ऐसा जो पतला बॉड़र होता ना वह उपर मुझे तो अभी तक यकी नहीं हो रहा है मुझे बोलके भी है रानी हुरे कि पंदरा सो में यार पंदरा सो में आपको वैडिंग लेंगा आज हम आपके लिए लेकर आगे फिर से मिशू अनबॉक्सिंग हॉल वीडियो और यह जो अनबॉक्सिंग होने वादी है वो लहंगा साड़ी की है तो अगर आपके घर में वेडिंग है या फिर आपके आपको लेंगा परिशिच करना है और आप बजट फ्रेंड लेंगा दोन रही थी तो यह वीडियो आपके लिए हल्फुल हो सकती है और इसके पहले भी हम लोग ने एक अनबॉक्शन शेयर की थी और पिछली वीडियो में जहां पर हम लोग ने बोला भी था कि और भी लेंगे आने वाले हैं तो अभी फिलाल वो भी रिसिप हो गया है और और लेंगा कितना खुबसूरत निगला था मुझे अभी तक वह लेंगा मतलब उसमें का मैं एक और पीस और करने वाली हूं अपकोस दूसरा कलर और करूंगी तो वह भी मैं आपको लोग के साथ शेयर करूंगी तो उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्र अब जाएगा आप उसे वेजा करके देख सकते हैं अभी हो गई बहुत सारी बात है तो बिना देर के वेए आज की अन्वाक्सिंग को स्टार्ट करते हैं यह रहा हमारा हुश्च प्रोडक्ट इसका प्राइस है पांग सो एपीस पाइफ हंड़ेड थाटी चेवें इसमें क्या है इसमें साडी है पता है तुमको हाँ इस पर मैं चल जाते हैं कौन से प्रोड़क्ट आने वाले हैं तो फिलार भाई एक का अन्बॉक्सिंग कर रहा है और मैं सोच रही थी कि मुझे यह भारी भरका वाला लहंगा पहले देखना था बट भाई ने पहले वह पाड़ मुझे खुद भी याद नहीं यह साडी कि साडी माब देख आत金scale कर दो सॉफ्ट है तो यह सब्लावज और यह साडी और यह सेटन सिल्क के साड़िके कफी चमकदार है इसमें प्रिंट है और इसका जो सॉर्टन है थोड़ा सा ना मुझे मोटा लग रहा है मतब सॉफ्ट एकदम जैसे होता है एकदम मखण वाला जो सॉर्टन वो मखण वाला फिल नहीं आ रहा है इसमें जैसे मैंने यह ड्रेस वेर किया देखिए इसकी वी अन यह पर देख सकती है देखिए उपर की तफ रेड कलर है और बीच में अगल की वाइट और नीचे जो वाइट पे रेड कलर के फ्लावर बने हुए है रेड कलर के से बहुत की खुब सुरत लगा देखिए और इस साड़ी की जो लैंद है 5 मीटर है 80 सेंटी मीटर का यहां प मैं आपको एक पाइंट दिखांगा कि कितनी लंबी साड़ी है क्या इसमें क्योंकि हमनों क्या है तो देते हैं बट कई बर वो साड़ी उतनी निकलती ने जितना मेंशन किया होता है तुमने उल्टा इंची टेप भी पकड़ लिया देखो कितना वन मीटर डेड़ मीटर की पूरी इंची टेप है देड़ मीटर तो देड़ मीटर ही हो गया इसको डबल करते हैं देड़ तीन मीटर और इसके बाद से बड़ लुका तो बड़ा आणि बेड़ तुम बेड़ तेन चार सााड़े चार और यह फांच साड़े-फांच मीटर लकबग में यहरा पांदो हार यह साड़े की लेंद काफी अच्छी दी गई है और साड़ें का जो प्ल così्यट है वो जेसा चेह परियों एंगि 500 संथिंग का है साइड में जो भी इसका प्राइस होगा उसको स्क्रीन पर मैं लगाऊंगी तो आप वीडियो को स्किप मत किजिगा स्क्रीन पर देख लिजिगा और यहां पर भाई ने प्रेंची टेप फिर से फेक दिया तो यहां पर देखिए इसका जो फैब्रिक है वो मतलब जो कॉटन सिल्क होता है वो इसका फैब्रिक है थोड़ा सा शाइन भी कर रहा है तो बिल्कुल प्लेन है इसमें कोई भी वर्क वगरा नहीं की गई है इंची टेप सही पप्ड़े उस पार 95 तो यहां पर 90 संटीमीटर मानके चलो इतना तो एक्स्टा तो यहां पर 90 स संटीमीटर बोलते हैं बर्दे कि भाई ने मेजर्मेंट किया और यह 90 संटीमीटर का निकल गया तो यह इसका ब्लाउच पीस तो हमारी फर्स साड़ी एंबॉक्सिंग हो गई है अब यह अगर अच्छी लग रहे तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और यह एंबॉक्सिं अगर आप लोग देखने के लिए कि वाकी में ऐसा आता है अगर सच में ऐसा होगा तो आप लोग डेफिनेटल इस लेंगे को अगर जरूर कर लीजेगा वी पंद्रासों में ब्राइडल लेंगा कहीं नहीं मिलने वाला है और इसका वेट कितना होगा वाई को बाई को अराम से बीचारे रैपर की धज्या ना उड़ जाए पिछली बार की तरह हम जो कि अजब कजब अन्बॉक्सिंग इसलिए मैंने उसका नाम रख दिया था ना क्योंकि भाईने में अजीव होगा इस बिजाएं से प्राब फाड़ा तर रापर को काफी भारी भरकम है इसकी पहले लहंगे का पैकजिंग को देखने दो बहुत आवाज है आराम से खुलो ना आवाज बहुत ज्यादा रही है तो यह लहंगे का फॉर्ट लूक है और यह एक जीपर वाले इस तरीके की बैग में रिसीव हुगा है तो यह लहंगा जैसा पिक में दिख रहा था ना सेम सेम बिल्कुल वैसा यह पूरा इस पर डाइमंड वर्क क्या हुआ है नीचे की तब देखिए यह पूरा लहंगे का लुक है इस तरीके से और यह एक वैलवेट का लहंगा इसका जो मैटेरियल वैलवेट का है और जो कलर है वह रैड है जैसा कि ब्राइडल लहंगा होता है बहुत ऑसंवाला रेड है तो यह लहंगा भया कितने का है यह अभी ने बताया जारी 500 से कैसा लग रहा तूंको को कुछूरत है मतलब राइडर लहंगा पंद्रहसों में हो सकती हैं इमेले प्लिद नहीं कर सकती है और अभी हम इसको ओपेन करने वाले हैं यह किस तरीके से हमें दिया गया है तो यह है इसका डूपट्टा और ब्लाउज तो इसे हम बाद में दिखाएं कि पहले सबसे पहले लें कोई खोलते हैं तेखिए कितना खुषूरा थी यह लाई याँ वाव यार ओ माई गॉड़ मतलब यार इस पर कैंकें है भी वाला कैंकें लगा हुआ है गाइस मतलब मुझे यकीन नहीं हो रहा है यार मैं इसको खरीद के बहुत जादा एंपी हूँ मतलब मैं तो अपने वेडिंग में इसे पहल हुए इतना खुबसूरत है कि पंद्रसों का यार मुझे यकीन कर लें तो यह लेगा पंद्रसों के मैंने बाई किया हो माई गॉड़ ऑसम जिनको यकीन होगा है साइड में स्क्रीन साट लगाऊंगी मैं अब देख लीजेगा इस फिलालि नहीं नहीं पेल। इस क्या हुआ साट रहा ॸिर्षणी की अब हुँ क्या सटिकेया इस स्टों प्रपानि सुर्स्तों को यह बोलते हैं स्टों बोलत एए स्टों ज ही अभी तो विलाल नहीं निकल रहे हैं बट इंब रोड़े और फिनिशिंग बहुत सब्सक्राइब है और बैक साइट से दिखा अब साधी में आप जो भी सिस्टर लोग देख रहे हैं अगर समकी साधी होने वाली है तो इसको पर्चेश में बहुत ही खुब्सूरत सबते ही वाल मुझे तो अभी तक यकी नहीं रहा है मुझे बोलकर है भी हरानों एक पंद्रह सो में अपको वेडिंग लेंगा इसको बट चैता मैं अब यहां मैं ने खुद भी लेंगे औलान बहुत पर्चेश कियां बहूत लेंगे परचिस कि अग्जार का आप मार्केट म वह थोड़ी से अलग होती है यह जो लहेंगे की क्वार्टी है यह आपको 5000 के लगभग में मार्केट में देखने को मिलेगा तो इसके जो लाइनिंग दी गए न वह दिखें क्रैप की दी गई है अगर आपके घर में साधी और आपका बजट मतब 2000 का लोग तो मान की चलते हैं अगर आप कितने भी पूर से फैमली से बिलाओं करते हो अगर आप वेडिंग के लेहंगा सोचते हो तो आप 2000 के नीचे तो इमेजिन भी नहीं कर सकते हो बट 15 समय आपको यह लेंगा मिल जा रहा है या पर वेस्ट पे अब इसके इंब्राडी और फिनिशिंग दिखाती हूं है दिखिए वेस्ट पे इस तरह का पूरा वर्क मिल नीचे की तरफ यहां पे आपको वर्क देखने को मिले का साइज में ट्रायन में मैं लगाऊंगी ताकि आपको पूरा क्लियर हो सके और बीच पीच पे पूरा फ्लावर की डीटेलिंग दी गई है बहुत की सांदार है अब इसका वेस्ट सब मेजर करो भाईसाब ताकि मेर क्यां करते हैं वेड़िग लेहए तो जरूरी होता है कि हम हर एक छीज आप को बताए कि इसमें कैसी दी गई आपको कहां तक आए गा 000 नहीं भाई यह इसको इंच में बताना होता है तो उन देखिए यहां पर यह आपका उल्टा लुटा रखता है यह है यह हे 21,21 यानि कि यह आपको 42 कमर तक को आएगा लेकिन मैं कहूं तो यह तैयार होने के बाद 40 कमर तक को आएगा तो अगर आपकी कमर 40 है तो आप डेफिनेटली इस लहंगे को जरूर से जरूर भाई की जिए गाराम से आजाएगा भाई को तो मदब अगर आपकी वेस्ट ना 40 है क्योंकि यह 42 भले दिया गया लेकिन जब आप इससे स्टीच करते हो थोड़ा से कम हो जाता है तो चारिस तक को आजाएगा इसली से अब बात करते हैं कितनी कलिया लगई है काउट करो भाया चलियों की खास बात है कि इसमें कम लगाई गए बट काफी चोड़ी चोड़ी इसकी वज़ ना क्योंकि किसी भी लेहे का जो लूख है तो यहां पर हम डबल फोल्ड में करके स्को मैसर करेंगे वह इसको में मेर में बताना है कि यह है 121 23 24 तक आ रहा है यानि कि आपको धाई मीटर का फ्लेयर यहां पर देखने को मिलेगा तो हर लहेंगे में लगब धाई मीटर के फ प्राइस में मेरे ख्याल से तो मैं इतना मैं देखता हूं आपको कहीं नहीं मिलेगा अब इतने तारीफ कर रहे हैं क्योंकि तारीफ के प्रमोशन या ऐसा कुछ नहीं मिलता है अपने देखा आगा वीडियो शूट कर रहे हैं कि वेडिंग आप मिस ना कर जाओ यह लेंगा तो यह लेंगा आप बिल्कुल भी मिस मत करना बहुत ही ज्यादा ऑसम है सूपर से उपर आप खुद लोग कमेंट करके कहेंगे कि इतना खुब्सूरत लंगा वाके में आपने सही बता है आपको पाते चला आपनों की अन्बॉक्सिंग जब हम दोनों एक साथ बनाते इतनी लॉंग क्यों हो जाती है क्योंकि भाई थोड़ी तारीफ करता है थोड़ी मैं करती हू आप तुरंत से बाई किजिए इसमें हैवी कैन के साथ मिलता है अब इसके डूपट्टे और ब्लाउज को दिखाते हैं तो यह दोस्ते यहां पर आपना डूपट्टे में हमारा ब्लाउज भी अटेच थोड़ा रूज एक सेकंड डूपट्टे पे भी इतना है वी वर्क ह जैसा कि ऐसा नहीं कि यह ब्राइडल जाई सी ब्राइडल लेंगा तो पर प्रण्ट से इसमें जरी धागो का रिसम के थ्रेड का वर्क है मतलब ऐसा होता ना कि क्यों गोल्डन कर दिया जाता है तो उसमें थोड़े थोड़े सा पिंकिस पिंकिस लुग दिख रहा तो बहुत ही खुबसूरा थे पूरा भरा हुआ वर्क है लेंगे पे और डूपटे में भी देखिए बीच-बीच में चोटी-चोटी फ्लावर की बूटिया बनीनिया यह देख नहीं आप इस तो बिल्कुल भी प्लेन आपको डूपट्टा नहीं मिलता है 1500 में मतलब आप अब बात करतें ब्लाउज की तो ऐसा नहीं कि ब्लाउज प्लेन दिया गया है बहुत ही अच्छा वर्क किया गया यह ज़री की इसके साथ में बहुत बेटरी लग रहा है और जो डिजाइन लेकिन एक चीज में देखने दो डूपट्टे के लिए ओके यह तो यह बैक साइ इसका इंब्रोडी किया गया मतलब स्लीप बहुत अच्छा लगेगा चोटे चोटे स्लीप या फिर आप लॉंग भी बरनवाते हो तो भी आपको अच्छे लगेंगे और यहां पर देखिए यह जो इसका फ्रंट वाला पाट है यह फ्रंट है यह फ्रंट नेक है और यह ब अब कहेंगो वाइ, यवह फू लुकंछ इस्टा Ouंडिंग अच्छा मुझे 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 उढ़ा के दिखाओ चलू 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 खाते पहुत आगातार मेरी बेहन रहों है कि मोइसे हो धार हो जायदि हुत आइसा मना लेता स्थेव म yhte हो गे आए धोसे अंबॉक तो यह हो गी आती हमारी नेक्स प्रोडक्त प्राइस है डो सोच फिर्ट रोउज नहीं बना हुआ है डेखे अंदर क्या इसके अंदर इसके अंदर वाव वाव रॉझ ब्लाउज मैंने ऑर्डर किया था यह लो ब्लाउज मुझे औरेंज मिल गया है यार वह पूर औरेंज मेरे पास अल्रेडी गलत हो गया तब पर इसका जो लुक है वह बहुत ही ज़्यादा अच्छा है खुबसूरा था लेकिन इसके पास अल्रेड़ी पहले से ही और यह तीसरा मैं और नहीं रख सकती एक्षेंज में डेफिनेटले लागाने वाली हूं बाकि इसकी क्वार्टी वगेरा देख लिए बहुत अच्छी जाए गया इसके सब्सक्राइब देख सब्सक्राइब गया जाता है अक्सर लोग के साथ हो प्राइब मेरा लेंगा सब्सक्राइब भूल जाओं गया तो मुझे अगा थे यह जब तो एक्सेंज होई जगा बट लेंगा अगर गलत आ जाता तो फिर रिटर्न करना एक्सेंज करना बड़ा ही मुस्किल हो जाता है बट अभी में बहुत ज्यादा है यह जब लेंगे के लिए तो यह जो बाउजी फ्री साइज में अवल अवल था तो मैंने फ्री में फ्री साइज में ऑडर किया है आप लेना चाहिए ले सकती है कलर इसमें बहुत सारे मिल जाएंगे और इसका प्राइस तुमने अल्रेडी बता ही दिया आप नेक्स अंबॉक्सिंग करो भी यह हमारी नेक्स अंबॉक्सिंग देखते हैं इसका पांसो बार रुटे का यानि कि मुझे मैं बैसे इसांगी सबसेज हैं अब इसका ब्लाउच पहले मेजर कर लेते सबसे पहले यह सामने रगतों काफी अछ़्डिजाइन बना हुगा ब्लाउच पे तो यह देखिए ब्लू कलर का इसका ब्लाउच पीस है पूरा यह आपका बुनावट वाला फैब्रिक दिया गया है सिल्क का फैब्रिक है इसको मेजर करो तो 80 सेंटीमीटर वैसे होना चाहिए लेकिन मिशु का ज्यादा तो 90 सेंटीमीटर या वन मीटर के करीब आता है अब मुझे मेजरमेंट करना आ गया अच्छे से यह कितना है 80 सेंटीमीटर इसके पहले जो साडी पे ब्लाउच था वो 90 सेमीका था ये 80 सेंटीमीटर का है और साइड में ट्राइयन सभी के में लगा दूंगे आप देख लीजेगा अब बारियाति हमारी साडी के अर यह साड फे खे खेक लगा जैना रखि अड्रह आएग लियो कि शांवे ठोजाए को मैं लुटे पकड़ इसका पर लू तुम पकड़ा इधर से पकड़ा इधर से अटा है इ जब तो यह इसका पल्लू और थोड़ी सी समय साजिर इल जैंड पाइजा बहुत है क्या बाई दाए यह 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 पुल्डर का उपर का इसका यह है और नीचे भी आपको सेम आसे हम लोग साडी उल्टी पकड़े है लाओ साडी कोन की चाहिए वाइन नहीं नहीं स्युद्श साडिशिया ओपतला बॉर्ड होता है। अगल वर्टा हो सका है। से यह सीधी साडी यह कोई सपहनी सीध कि पहने से अधा में साडी कोई की फिर्ण भूनकि में सेसे किती हों तो मैं साडी करती हूं करूं मेरा ड्रापिंग का टित्यॉरियल दोस्तों नमा वी नया हुना द्राइबर तरहे होता है अधा यह जाए है तो यह रिखिए साडी कुछ तरीकह से उठाओ पर नीचे का देखिए बॉर्डर जो है थोड़ा सा चोड़ा दिया गया है और उपर कहा पर यह पतला सा बॉर्डर इस पर इस तरी के और पूरी साड़ी पर आपको कुछ दिख रही गी ना पूरा पिनावड जैसा किया गया है हलकी अलकी डिजाइनिंग बने वही है पलू यहरब दे भी तबधिने पर यह खूरा कि अड़ी बहुत फ्रइण शुद्स रूह इस पर शुद आप अपके बहुत की बहुत बहुत कुलेंगे और और काफे सॉफ्ट सा सिल्क है और तो क्वाल्टी बहुत क्यार्टी की च्छी सब्गार्य तर इसा देखने में नहीं हो लगने वाला ही देखिए तो यह हमारा ब्लाउज साड़ी साड़ी हो गया साड़ी के लाइन 5.5 मीटर थी मेजर नहीं करना नहीं तो इसको मिलते भी हैं 5 स्टार दोस्तों यह था हम लोग आज का अन्बॉक्सिंग वीडियो आज का अन्बॉक्सिंग वीडियो आपको कैसा ल अगर आपको नहीं पताव मिसू से किस다 से ओर्डर कर सकती है या फिर रिसेल तो वीडियो के एंड मेक चोटी सी क्लिप नहीं लगाऊंगी क्यों कि वीडियो बहुत लंबी है तो मैं डिस्किट्टर मोख्स में लिंक दोंगी उस वीडियो का जहां पर मैंने दिखा रहे है टो श्राहे हैं तो यह को नहीं नहीं पता है मिशू ग्या है तो मिशून इंडिया का number one is a लिए जाहां यहांसे पैसे कमा सकती है रेशिल करके या फिर आपके अपने लिया on line करता रहूंगा तो अभी हम लोग जैसा की बहुत ज़्यादा काम चल रहा है तो इसकी वज़े से भाई को थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस करने पड़ जाती है बट फिर भी भाई मैनेज कर लिए क्योंकि मैंने इसको अन्बॉक्सिंग कैसी लगी आप जरूरी बताएगा अप्लोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और हम मिलते हैं हम भाई भाई मिलते हैं किसी और अन्बॉक्सिंग वीडियो में तक तक के लिए बाई